नमस्कार दोस्तों, प्रीवियस ईयर गाइड में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। दोस्तों ये सभी प्रश्न परीक्षावाणी से लिए गए हैं, इसलिए सभी प्रश्नों की सभी प्रश्न अति महत्वपूर्ण है। आगामी आर ओ ए आर ओ परीक्षा में इन प्रश्नों में से जरूर किसी न किसी तरीके से कोई न कोई प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, इसलिए आइए इसको शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो की स्पीड अगर स्लो लगे तो वीडियो की स्पीड को आप 1.5x भी रख सकते हैं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, चंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? दोस्तों चंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था बाज बहादुर चंद। बाज बहादुर चंद कौन था? जिसने बाजपुर नगर की क्या करी थी, स्थापना करी थी। दोस्तों जो चंद वंश था उसका असली जो संस्थापक था वह वो था सोमचंद, ठीक है, सोमचंद था। और एक और था उद्यान चंद। उद्यान चंद कौन था? जिसने राजधानी चंपावत में बालेश्वर मंदिर की नींव रखी थी और फिर बालेश्वर मंदिर का जो निर्माण पूर्ण कराया था वो था विक्रम चंद जिसने, ठीक है। और चंद शासकों में एक और महत्वपूर्ण शासक है भीष्म चंद। भीष्म चंद ने क्या करा था, चंपावत से जो राजधानी थी शिफ्ट कर दी थी, कहाँ, खगमरा के किले में। और जो आखिरी चंद राजा था वो था महे-, महेंद्र चंद, जिसको 1790 में गोरखाओं ने क्या करा था, पराजित कर दिया था। तो हमारा अगला प्रश्न है, चंद राजाओं का राज चिन्ह क्या था? दोस्तों चंद राजाओं का जो राज चिन्ह था वो था गाय। हमारा तीसरा प्रश्न है, चंद और मुगलों में संबंध होने की राज जानकारी किस ग्रंथ से मिलती है? दोस्तों चंद और मुगलों के बीच का जो संबंध की जानकारी मिलती है शाहनामा और जहांगीरनामा से, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, कुमाऊं में चंद शासन का अंत कब और किसके द्वारा किया गया? दोस्तों अभी हमने देखा था कि 1790 में महेंद्र चंद को हरा दिया था नेपाली गोरखाओं ने, तो वही है ये 1790 में। हमारा अगला प्रश्न है, चंद वंश का अंतिम शासक कौन था? दोस्तों चंद वंश का अंतिम शासक अभी हमने देखा कौन था, महेंद्र चंद, जिसको 1790 में गोरखाओं ने हरा दिया था। हमारा छठा प्रश्न है, अल्मोड़ा शहर में स्थित मल्ला महल के किले का निर्माण किस चंद शासक ने कराया था? दोस्तों मल्ला महल बनाया था कल्याण चंद्र ने। हमारा सातवां प्रश्न है, परमार वंश के किस शासक ने अपनी राजधानी चांदपुरगढ़ से देवलगढ़ और देवलगढ़ से श्रीनगर में स्थानांतरित करी? दोस्तों परमार वंश गढ़वाल के, गढ़वाल का वंश था, ठीक है। तो गढ़वाल में जो इसका संस्थापक था वो था कनक पाल। पवार वंश का जो संस्थापक माना जाता है वो माना जाता है कनक पाल को, जो कि मालवा से आया था। और इसका वास्तविक संस्थापक वैसे था अजय पाल। अजय पाल कौन सा था? 37वां राजा था।
तो अजय पाल को कुमाऊं के राजा ने हराया था सबसे पहले कीर्ति चंद ने। कीर्ति चंद कुमाऊं का शासक था जिसने गढ़वाल के राजा अजय पाल को हराया। तो यही इसी अजय पाल की क्या हो रही है यहाँ पर बात हो रही है। तो अजय पाल के बारे में कुछ ज़रूरी फैक्ट आपको बताना चाहता हूँ जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं। अजय पाल ने क्या करा था, अपनी कुल देवी जो राज राजेश्वरी थी उनका मंदिर बनाया था, राज राजेश्वरी मंदिर, कहाँ? देवलगढ़ में। और अजय पाल ने कुछ इम्पोर्टेंट प्रथा चलाई थी, वो थी सरोला ब्राह्मण प्रथा और धूली पाथा पैमाना, ये आपने सुना होगा। और अजय पाल की एक और खासियत है, इसकी तुलना अशोक से की जाती है, क्योंकि इसने हिंसा, लास्ट में हिंसा छोड़कर अशोक के जैसे इसने क्या करा था, बौद्ध धर्म अपनाया था, ठीक है। और इसका आखिरी नाम क्या था, आदिनाथ। इसने अपना नाम भी बदल लिया था लास्ट में, आदिनाथ। तो आप ये याद रखेंगे, इसने अपनी राजधानी चांदपुरगढ़ से देवलगढ़ और देवलगढ़ से श्रीनगर करी। वो कौन था? अजय पाल, गढ़वाल का राजा। अगला प्रश्न है, परमार शासकों को शाह की उपाधि किसके द्वारा दी गई? दोस्तों ये उपाधि दी थी लोधियों द्वारा, और खास लोधियों में भी कौन था? बहलोल लोधी। बहलोल लोधी ने क्या दिया था? परमार शासकों को शाह की उपाधि दी गई थी। हमारा नवा प्रश्न है, सर्वप्रथम किस परमार शासक ने अपने नाम के आगे शाह की उपाधि धारण की? दोस्तों शाह की उपाधि सबसे पहले बलभद्र शाह ने धारण करी थी। हमारा अगला प्रश्न है, किस परमार शासकों ने मुगल दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह का संरक्षण दिया? दोस्तों सुलेमान शिकोह को संरक्षण दिया था पृथ्वीपति शाह ने। हमारा ग्यारहवां प्रश्न है, गढ़वाल शासक मानशाह और महपति शाह के समय कौन से हमले हुए? दोस्तों उस समय हुए थे तिब्बती हमले। हमारा बारहवां प्रश्न है, किस प्रागैतिहासिक स्थल के शैल चित्र में योग मुद्रा में मानव का चित्रण मिला है? दोस्तों ये मिला है अल्मोड़ा के फल सीमा में। हमारा अगला प्रश्न है, नृतकों का सुंदर सुंदर चित्रण किस शैल चित्र में किया गया? दोस्तों यह है कसार देवी अल्मोड़ा। कसार देवी अल्मोड़ा अपने जियोमैग्नेटिक फील्ड के लिए बहुत फेमस है। कसार देवी अल्मोड़ा, वहाँ क्या मिला है? नृतकों नृतकों का सुंदर चित्रण मिला हुआ है शैल चित्र के रूप में। हमारा अगला प्रश्न है, मलारी गांव के प्रागैतिहासिक पुरा स्थल की खुदाई कब और किसके द्वारा की गई? दोस्तों ये की गई थी गढ़वाल विश्वविद्यालय श्रीनगर द्वारा सन 2002। दोस्तों मलारी गांव कहाँ है? यह है चमोली में, जहाँ पर नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व है, उसी जगह पे क्या पड़ता है? मलारी गांव।
हमारा चौदहवां प्रश्न है, किस स्थल से नीले रंग के शैल चित्र मिले हैं? दोस्तों नीले रंग के शैल चित्र मिले हैं हुडली, उत्तरकाशी से। हमारा पंद्रहवां प्रश्न है, पाली भाषा के बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए प्रयुक्त शब्द। दोस्तों उत्तराखंड के अलग अलग नाम दिए गए हैं अलग अलग उसमें। तो जैसे पाली भाषा में बौद्धों ने इसको हिमवंत नाम दिया है, ठीक है। वैसे ही ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में उत्तराखंड का नाम क्या दिया हुआ है? उत्तर कुरु। हमारा अगला प्रश्न है, जैसे किस ग्रंथ में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए उत्तर कुरु शब्द प्रयुक्त किया है? वही प्रश्न है ऐतरेय ब्राह्मण में। सत्रहवां प्रश्न है, स्कंद पुराण में उत्तराखंड क्षेत्र की सर्वाधिक चर्चा है, इसमें किस क्षेत्र को, इस क्षेत्र को किस क्या नाम दिया गया? दोस्तों इस स्कंद पुराण में मानसखंड और केदारखंड नाम दिया हुआ है उत्तराखंड को। उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस धार्मिक ग्रंथ में मिलता है? दोस्तों ये मिलता है ऋग्वेद में। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए कहा गया है। दोस्तों ऋग्वेद में कहा गया है देवताओं एवं मनुष्यों की पूर्ण भूमि, देवता और मनुष्यों की पूर्ण भूमि कहा गया है उत्तराखंड को। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कौन थी? दोस्तों उत्तराखंड में शासन करने वाली प्रथम शक्ति थी कुणिंद राजवंश। दोस्तों कुणिंद राजवंश क्या थी? जो पहली शक्ति थी जिसने उत्तराखंड में शासन किया और इनकी जो प्रारंभिक राजधानी थी वो थी कालसी या कालकूट देहरादून। और इसी का जो एक राजा था अमोघ भूति, आपने सुना होगा, वही कुणिंद शासकों का क्या था? स्वर्णिम स्वर्णिम समय था जिस समय अमोघ भूति था। हमारा अगला प्रश्न है, कुणिंद वंश का सबसे सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? दोस्तों यही अमोघ भूति क्या था? कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शक्तिशाली क्या था? शासक था। शकों के बाद राज्य के तराई क्षेत्रों पर किसका अधिकार हो गया था? दोस्तों ये थे कुषाण। कुषाणों ने क्या कर लिया था? अधिकार कर लिया था शकों के बाद। छठवीं सदी के उत्तरार्ध में किसने उत्तराखंड पर अधिकार किया? दोस्तों ये थे कन्नौज के मौखरी। ठीक है, तो इसको आप याद रखेंगे। हमारा चौबीसवां प्रश्न है, मौखरियों के बाद उत्तराखंड पर किस बाहरी राजवंश की सत्ता स्थापित हुई? दोस्तों ये थे वर्धन वंश के हर्ष। हमारा अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस राजवंश को प्रथम ऐतिहासिक राजवंश माना जाता है? दोस्तों ये थे कार्तिकेयपुर राजवंश। हमारा छब्बीसवां प्रश्न है, सात सौ ईस्वी से लगभग एक हजार पचास ईस्वी तक शासन करने वाले कार्तिकेयपुर राजवंश की पहले तीन सौ वर्ष तक का राजधानी चमोली के कार्तिकेय नामक स्थान पर थी। उसके बाद राजधानी बनाई गई बागेश्वर के बैजनाथ। दोस्तों जो बैजनाथ का इलाका है उसी को कार्तिकेयपुर नाम से भी जाना जाता है। तो उन्होंने क्या करा था, अपनी राजधानी चमोली से शिफ्ट करके कहाँ ला गए थे वो बैजनाथ में। बैजनाथ बागेश्वर जो कि सरयू नदी के किनारे पर है, वहाँ पे इन्होंने क्या करा, कार्तिकेयपुर नामक स्थान बनाया था और ये थे कत्यूरी राजा। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, कार्तिकेयपुर राजवंश के प्रथम परिवार वंश का प्रथम राजा कौन था? दोस्तों ये था राजा बसंत देव। हमारा अट्ठाईसवां प्रश्न है, निम्बर वंश का कौन शासक था जिसने समस्त उत्तराखंड को एक सूत्र में बांधना चाहता? दोस्तों ये था निम्बर पुत्र इष्टगण। हमारा उनतीसवां प्रश्न है, जागेश्वर में किस शासक ने नवदुर्गा, महिषमर्दिनी, लवकुश लकुलिश तथा नटराज आदि मंदिरों का निर्माण किया था? दोस्तों ये था ईष्टगण इष्टगण। हमारा तीसवा प्रश्न है, पांडुकेश्वर तामपत्र में किस शासक को कलिकलंक पंक पंक में मग्न धरती के उमार के लिए वराहवतार बताया गया है? दोस्तों यह है इष्टगुण पुत्र ललित सूरदेव को। हमारा इकतीसवां प्रश्न है, बैजनाथ मंदिर को किसने बनाया था? दोस्तों बैजनाथ मंदिर को बनाया था ललितपुर ललित पुत्र भूदेव ने। हमारा बत्तीसवां प्रश्न है, राज्य में वन नीति के विरोध में व्यापक जन आंदोलन कब चलाया गया? दोस्तों व्यापक जन आंदोलन चलाया था वर्ष 1911 से 1917 के मध्य में। हमारा अगला प्रश्न है, किस आंदोलन में भोलूराम और नागेंद्र शहीद हो गए थे? दोस्तों भोलूराम नहीं है, ये है मोलू भरतारी। तो दोस्तों ये थे कीर्तिनगर। कीर्तिनगर में जो आंदोलन हुआ था उसमें नागेंद्र सकलानी और मोलू भरदारी, इनकी क्या हो गई थी, ये शहीद हो गए थे ग्यारह जनवरी जनवरी 1948 को। दोस्तों इन्होंने क्या करा था, राजशाही से मुक्ति के खिलाफ मोर्चा संभाला हुआ था, जिस दौरान इन पे गोली लगने से इनकी क्या हो गई, शहीद हो गए थे। ठीक है, तो कीर्तिनगर कहाँ है दोस्तों, ये भी है चमोली। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य की भाषा कुमाऊनी में प्रथम अखबार का प्रकाशन अल्मोड़ा से कब शुरू किया गया? दोस्तों ये किया गया था अठारह सौ इकहत्तर में कुमाऊं में, और इसका नाम था अल्मोड़ा अखबार। ठीक है, अठारह सौ इकहत्तर में अल्मोड़ा अखबार की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी, जिसकी शुरुआत की थी बुद्धि वल्लभ पंत ने, इसको आप याद रखेंगे। हमारा पैंतीसवां प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में देहरादून में किस पत्रिका का प्रकाशन हुआ? दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था युगवाणी का प्रकाशन, ठीक पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, युगवाणी देहरादून, ये आप याद रखेंगे, जिसका संपादक थे भगवती पांथरी, भगवती प्रसाद पांथरी जी। ठीक है, हमारा छत्तीसवां प्रश्न है, वर्ष 1932 में राज्य के किस महिला आंदोलनकारी को जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश जारी किया गया था? दोस्तों ये थी कुंती वर्मा, इनको जिंदा पकड़ने या जिंदा या मुर्दा पकड़ने का आदेश जारी किया गया था। हमारा सैंतीसवां प्रश्न है, वर्ष 1941 में गांधी जी ने अपनी ब्रिटिश शिक्षा सरला बहन को कौसानी भेजा, जहां पहुंचकर उन्होंने कौन सा आश्रम स्थापित किया? दोस्तों ये आश्रम था लक्ष्मी आश्रम।
ठीक है, तो इसको आप याद रखेंगे। सरला बहन का दूसरा नाम जो असली नाम था ये भी आपको याद होना चाहिए, ये है कैथरीन मैरी हेलीमन। ये भी कभी कभी पूछा जाता है। दोस्तों ये जो लक्ष्मी आश्रम है ये कहाँ है? यह है कौसानी बागेश्वर में। हमारा अड़तीसवां प्रश्न है, चनौदा सोमेश्वर अल्मोड़ा में कब शांतिलाल त्रिवेदी ने गांधी आश्रम की स्थापना करी? दोस्तों गांधी आश्रम की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतीस, सोमेश्वर अल्मोड़ा। हमारा उनतालीसवां प्रश्न है, एक लंबे संघर्ष और आंदोलन के बाद राज्य में एक साथ दो विश्वविद्यालयों की स्थापना हुई। दोस्तों ये वर्ष था उन्नीस सौ तिहत्तर, जिस समय कुमाऊं यूनिवर्सिटी और गढ़वाल यूनिवर्सिटी बनाई गई उत्तराखंड में। दोस्तों फिर गढ़वाल यूनिवर्सिटी का नाम बदल दिया गया 1989 में, जिसका नाम रखा गया हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय। फिर इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी बदल गया, बनाया गया। इसकी भी डेट पूछता है कितना, 15 जनवरी 2009। इसको अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी बना दिया गया है। बाकी कुमाऊं यूनिवर्सिटी तो 1973 से क्या है चलते हुए आ रही है। हमारा चालीसवां प्रश्न है, उत्तराखंड पृथक राज्य की मांग सर्वधर्म सर्वप्रथम कब उठाई गई? दोस्तों ये उठाई गई थी उन्नीस सौ अड़तीस में। और कहाँ पर उठाई गई थी? ये था श्रीनगर सम्मेलन, जिसमें उत्तराखंड को पृथक राज्य की मांग उठाई गई थी। दोस्तों हमारा इकचालीसवां प्रश्न है, लाल किले की प्राचीर से किस प्रधानमंत्री ने सर्वप्रथम उत्तराखंड की गठन की घोषणा की थी? दो, दोस्तों ये थे एस डी देवगौड़ा। हमारा अगला प्रश्न है, देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना का उद्देश्य क्या था? दोस्तों ये था जनता को टिहरी राज के कुशासन से मुक्त करना। दोस्तों टिहरी राज्य प्रजामंडल कब का है? यह है उन्नीस सौ उनतालीस का, जिसको श्रीदेव सुमन ने क्या करा था, इसकी शुरुआत करी थी। ये भी आप याद रखेंगे, पूछा पूछा जाता है। और श्रीदेव सुमन ने हिमालय सेवा संघ की भी क्या करी थी, शुरुआत करी थी। तो इसको भी आप याद रखेंगे, हिमालय सेवा संघ और टिहरी राज्य प्रजा मंडल। हमारा अगला प्रश्न है, गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1982 में किसने किया था? दोस्तों ये थे जयानंद भारती जी, जो कि डोला पाल की आंदोलन के संचालक भी थे। हमारा अगला प्रश्न है, हिमाचल और उत्तराखंड को मिलाकर एक वृद्ध हिमालयी राज्य बनाने के उद्देश्य से पर्वतीय विकास जन समिति नामक संगठन का गठन कब किया गया था? दोस्तों ये था 1950। हमारा अगला प्रश्न है, कब टिहरी रियासत को छोड़कर पूरे उत्तराखंड में जगह जगह तिरंगा फहराया गया और कई स्थानों पर नमक बनाया गया? दोस्तों ये थी 6 जनवरी 1930 की बात।
हमारा अगला प्रश्न है, लक्ष्मीदत्त जोशी के अनुसार कार्तिकेयपुर के राजा मूलतः कहाँ के थे? दोस्तों ये थे अयोध्या से आए हुए कार्तिकेयपुर के राजा। हमारा अगला प्रश्न है, कार्तिकेयपुर राजाओं के देवता कौन थे? दोस्तों ये थे कार्तिकेय ही इनके क्या थे? देवता थे। हमारा अगला प्रश्न है कि क्षेत्र में प्रचलित है कि कार्तिकेयपुर वंश के अवसान पर सूर्य अस्त हो गया और रात्रि हो गई। दोस्तों कुमाऊं क्षेत्र में ऐसा प्रचलित है। हमारा अगला प्रश्न है, कार्तिकेयपुर राजाओं की राजभाषा और लोक भाषा क्या थी? दोस्तों ये थी संस्कृत और पाली भाषा। हमारा अगला प्रश्न है, कार्तिकेयपुर राजाओं के बाद मध्य काल में कुमाऊं क्षेत्र पर किन शासकों का आधिपत्य था? दोस्तों ये था कत्यूरी राजाओं का। हमारा अगला प्रश्न है, कत्यूरी शासकों में अस्ति असतीदेव वंश के शासकों की राजधानी थी। दोस्तों ये थी जोशीमठ, और जिसको बाद में बदल के क्या किया गया? रणचूला कोट। हमारा अगला प्रश्न है, आसती देव वंश का अंतिम और अत्याचारी शासक कौन था जिसके समय तैमूर लंग ने हरिद्वार पर आक्रमण किया? दोस्तों ये भी पूछा जाता है कि हरिद्वार पर आक्रमण किसने किया? ये था तैमूर लंग। और आसती देव वंश का जो अंतिम अत्याचारी शासक था वो था ब्रह्मदेव। हमारा तिरपनवा प्रश्न है, अशोक चल कौन और कहाँ का राजा था जिसने कत्यूरी पर ग्यारह सौ इक्यानबे में आक्रमण कर उसके कुछ भाग पर अधिकार कर लिया था? दोस्तों ये था पश्चिमी नेपाल का राजा। अगला प्रश्न है, चंद वंश का सबसे शक्तिशाली राजा कौन था? दोस्तों ये था बाज बहादुर चंद, जिसको हम पहले देख चुके हैं पहले प्रश्न में। हमारा अगला प्रश्न है, कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय कब हुआ? दोस्तों कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में 1926 में क्या हुआ था? विलय हुआ था। अगला प्रश्न, कुमाऊं में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों ये हुई थी 1912 में। हमारा अगला प्रश्न है, राजनीतिक जागरूकता हेतु अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना की गई थी 1870 में, और अठारह सौ इकहत्तर में ही अल्मोड़ा अखबार की भी क्या हुई थी? शुरुआत हुई थी। और एक और चीज़ आप याद रखेंगे, हैप्पी क्लब, हैप्पी क्लब की शुरुआत किसने करी थी? पंडित गोविंद वल्लभ पंत ने। हमारा अगला प्रश्न है, चनौदा सोमेश्वर अल्मोड़ा में शांतिलाल त्रिवेदी के प्रयास से गांधी आश्रम की स्थापना कब की गई? दोस्तों ये की थी उन्नीस सौ उनतालीस में, ये हम पहले भी देख चुके हैं। प्रसिद्ध पेशावर कांड कब हुआ जिसमें हवलदार वीर चंद सिंह गढ़वाली ने निहत्थे अफगान स्वतंत्रता सेनानियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया गया था? दोस्तों ये था 1930 की बात, जब उन्होंने पठानों पर गोली चलाने से क्या किया था? मना कर दिया था। अगला प्रश्न है, पेशावर कांड में प्रभावित होकर किसने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की? दोस्तों ये थे मोतीलाल नेहरू। हमारा इकसठवां प्रश्न है, अमृतसर कांग्रेस 1919 में गढ़वाल के किन दो नेताओं ने भाग लिया था? दोस्तों ये थे अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा व बैरिस्टर मुकुंदी लाल। हमारा अगला प्रश्न है बासठवां, कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना किसने की? दोस्तों कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना की थी सरला बहन, जिनका दूसरा नाम क्या था? कैथरीन मैरी हेलीमैन, जिसको, जिन्होंने गांधी जी के, गांधी जी को फॉलो करते हुए क्या किया था, ये आश्रम की शुरुआत करी थी। उनके कहने पर उन्होंने आश्रम क्या किया था, बनाया था। हमारा अगला प्रश्न है, गाड़ोदिया स्टोर डकैती कांड 1930 में उत्तराखंड में कौन शामिल था? दोस्तों ये थे भवानी सिंह। हमारा अगला प्रश्न है, नमक सत्याग्रह के दौरान अल्मोड़ा के नगर पालिका भवन पर किसके नेतृत्व में तिरंगा फहराया गया? दोस्तों ये थे विष्णु देवी शाह। हमारा अगला प्रश्न है, गांधी जी ने उन्नीस सौ उनतीस में कौसानी में अपने कितने दिन के प्रवास के दौरान अनासक्ति योग नाम से गीता की क्या भूमिका लिखी? दोस्तों ये थी तेरह दिनों के अंदर और अनासक्ति गीत लिखा था बारह दिन के अंदर। तो, तो कहीं कहीं ये चौदह दिन भी दिया हुआ है, तो ये हम ऑप्शन के हिसाब से देखेंगे। वैसे इसका सही आंसर चौदह दिन है और अनासक्ति गीत है बारह दिन के दौरान उन्होंने लिखा था। ठीक है, कहीं बारह दिन भी दिया हुआ है। अगर हमारा अगला प्रश्न है, बद्रीदत्त पांडे, हरगिन हरगोविंद पंत और चिरंजी लाल के नेतृत्व में चालीस हजार स्वतंत्रता सेनानी ने कब बागेश्वर में सरयू नदी में कुली बेगार प्रथा से संबंधित रजिस्टर को बहाकर कुली बेगार प्रथा का अंत कर दिया था? दोस्तों ये थी चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस की बात। ठीक है, तो चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस उन्होंने कुली बेगार प्रथा को हटाने के लिए किया गया था, बागेश्वर की सरयू नदी पे रजिस्टर को बहा दिया था। हमारा अगला प्रश्न है, अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को किस राज्य की मांग को लेकर संसद में एक पत्र बम फेंका गया था? दोस्तों ये थे त्रिवेंद्र पवार, जिन्होंने संसद में क्या फेंका था, बम फेंका था। हमारा अगला प्रश्न है, जनवरी उन्नीस सौ सतासी में मुलायम सिंह यादव द्वारा गठित किस कैबिनेट समिति ने पृथक उत्तराखंड राज्य बनाने व गैरसैंण को प्रस्तावित राज्य की राजधानी बनाने की सिफारिश की? दोस्तों ये थी कौशिक समिति। हमारा अगला प्रश्न है, खटीमा गोलीकांड कब हुआ? दोस्तों खटीमा गोलीकांड हुआ था एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे, जिसमें सात लोग क्या हो गए थे, शहीद हो गए थे फायरिंग के दौरान। हमारा अगला प्रश्न है, मुजफ्फर मुजफ्फरनगर रामपुर तिराहा गोलीकांड कब हुआ था? दोस्तों ये हुआ था दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानबे। पर्टिकुलर डेट पूछी जाती है दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानबे, तो आप याद रखेंगे। इसमें भी दोस्तों लगभग सात लोगों की क्या हो गई थी, शहीद हो गए थे।
जो कि पृथक राज की बनाने हेतु इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। पुलिस ने इन पे क्या करा था, फायरिंग कर दी थी, जिसलिए जिसमें सात लोगों की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। हमारा अगला प्रश्न है, गैरसैंण में राज्य मंत्रिपरिषद की पहली बार बैठक कब हुई थी? दोस्तों गैरसैंण जो कि ग्रीष्मकालीन राजधानी है, अस्थायी हमारी राजधानी है, वो तीन नवंबर दो हज़ार बारह को वहाँ क्या हुआ, मंत्रिपरिषद की पहली बैठक हुई थी, तीन नवंबर 2012, इसको आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, गैरसैंण में राज्य के दूसरे विधानसभा भवन का औपचारिक शिलान्यास कब किया गया? दोस्तों ये किया गया था चौदह जनवरी 2013 को। अगला प्रश्न है, गैरसैंण में राज्य विधानसभा की प्रथम बैठक कब हुई? दोस्तों प्रथम बैठक हुई थी 2014 में, नौ से ग्यारह जून 2014। अगला प्रश्न है, किसमें पांच हिमालयी खंड नेपाल, मानसखंड, केदारखंड, जलन जलसंधर एवं कश्मीर का उल्लेख है? दोस्तों यह है स्कंद पुराण। पहले भी हमने ये प्रश्न देख चुके हैं। किस पुराण में केदारखंड तथा मानसखंड का वर्णन किया गया है? दोस्तों केदारखंड तथा मानसखंड का वर्णन स्कंद पुराण में किया है। बहुत रिपीटेड हो गया है क्वेश्चन। अगला प्रश्न है, गढ़वाल राज की नींव डालने वाला प्रथम राजा कौन था? दोस्तों ये था राजा अजयपाल, जिसकी हमने डिटेल अभी सातवें प्रश्न में देखी थी। हमारा अगला प्रश्न है, वैदिक काल में उत्तराखंड को किस नाम से अभिहित किया गया है? दोस्तों यह है हिमवंत या हेमवंत। अगला प्रश्न है, हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद अल्मोड़ा जिले के कत्यूर घाटी स्थित कार्तिकेयपुर में बसंत देव ने किस राज्य की स्थापना की? दोस्तों ये थी कत्यूरी राज्य की स्थापना की थी इन्होंने। हमारा अगला प्रश्न है, टिहरी राज्य आंदोलन के दौरान सकलाना विद्रोह और कीर्ति नगर आंदोलन कब हुआ था? दोस्तों कीर्ति नगर आंदोलन तो हमने देख लिया उन्नीस सौ अड़चालीस में हुआ था, जिसमें नागेंद्र सकलानी और मोलू भरदारी इन दोनों की क्या हो गई थी, ये शहीद हो गए थे ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ अड़चालीस। और सकलाना विद्रोह कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ सैतालीस को। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ ग्यारह में दलितों के लिए शिल्पकार शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग दोस्तों ये किया था हरिप्रसाद टमटा जी ने। अगला प्रश्न है, कनकटा बैल आंदोलन किसके लिए था? दोस्तों ये था भ्रष्टाचार के खिलाफ। अगला प्रश्न है, कोटा खर्रा आंदोलन का उद्देश्य। दोस्तों कोटा खर्रा आंदोलन भूमिहीनों को विवरण करने के लिए था। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य के शराब विरोधी आंदोलन में अग्रणी भूमिका रही। दोस्तों ये थी महिलाओं की अग्रणी भूमिका। हमारा अगला प्रश्न है, शराब विरोधी आंदोलन का क्या नारा था? दोस्तों ये था नशा नहीं रोजगार। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य में विश्वविद्यालय आंदोलन कब शुरू हुआ था? दोस्तों यह था स्वतंत्रता के तुरंत बाद। हमारा अगला प्रश्न है, देहरादून में राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत गढ़वाली नामक साप्ताहिक प्रकाशन शुरू हुआ था। दोस्तों यह था 1905 में, जिसके संपादक थे गिरिजा दत्त नैथानी जी। आप याद रखेंगे 1905 में।
गिरजा दत्त नैथानी जी। हमारा अगला प्रश्न है, लक्ष्मी आश्रम से संबंधित कौन सगी बहन है जिन्होंने सर्वोदय का प्रचार प्रसार किया? दोस्तों ये थी कमला एवं बसंती। लक्ष्मी आश्रम जिनको कैथलीन मैरी हेलीमन ने बनाया था कौसानी बागेश्वर में। हमारा अगला प्रश्न है, गांधी जी उन्नीस सौ उनतीस में चौदह जून से दो जुलाई तक कुमाऊं की यात्रा की, जबकि उसी वर्ष गढ़वाल क्षेत्र की यात्रा की थी। दोस्तों गढ़वाल क्षेत्र की यात्रा उन्होंने की थी सोलह से चौबीस अक्टूबर के बीच उन्नीस सौ उनतीस। हमारा अगला प्रश्न है, स्वतंत्रता आंदोलन में सल्ट की भूमिका की सराहना सराहना करते हुए किसने इसे कुमाऊं का बारदोली कहा था? दोस्तों कुमाऊं का बारदोली कहा था महात्मा गांधी जी ने। सल्ट कहाँ है? यह है अल्मोड़ा में, जिसमें दो सगे भाइयों की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो अगला प्रश्न है, राज्य में राजनीतिक चेतना के विस्तार हेतु हर हरगोविंद पंत तथा गोविंद वल्लभ पंत ने हैप्पी क्लब की स्थापना। दोस्तों अभी हमने पढ़ा हैप्पी क्लब जिसकी शुरुआत की थी गोविंद वल्लभ पंत ने उन्नीस सौ तीन में। हमारा अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद किसने अंग्रेजों के विरोध में काली कुमाऊं क्षेत्र में क्रांतिवीर नामक एक गुप्त संगठन बनाया? दोस्तों क्रांतिवीर संगठन बनाया था कालू मेहरा ने। बहुत फेमस प्रश्न है। अगला प्रश्न, उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में पृथक राज की मांग हेतु दिल्ली में किसने गढ़देश सेवा संघ की स्थापना की? दोस्तों गढ़देश सेवा संघ की शुरुआत की थी श्रीदेव सुमन। श्रीदेव सुमन ने टिहरी राज्य प्रजा प्रजामंडल, हिमालय सेवा संघ और यह इसकी क्या करी थी, शुरुआत की थी गढ़देश सेवा संघ। तो ये अलग अलग पूछता है हमेशा श्रीदेव सुमन से रिलेटेड। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड क्रांति दल के विधायक जसवंत सिंह बिष्ट ने उत्तर प्रदेश विधानसभा में उत्तराखंड से संबंधित प्रथम प्रस्ताव कब रखा था? दोस्तों प्रथम प्रस्ताव रखा था उन्नीस सौ नब्बे। हमारा अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने उत्तराखंड राज्य की घोषणा लाल किले से कब की? दोस्तों ये की थी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानबे। अगला प्रश्न है, किस दल द्वारा जुलाई उन्नीस सौ बयानबे में गैरसैंण का नाम वीरचंद सिंह गढ़वाली के नाम पर चंद्रनगर रखते हुए राज्य की राजधानी घोषित की? दोस्तों ये था उक्रांद दल। अगला प्रश्न है, महाभारत के किस पर्व में लोमस ऋषि के साथ पांडवों की बद्रीनाथ यात्रा का वर्णन है? दोस्तों जब पांडव बद्रीनाथ आए थे ये लिखा हुआ है वन पर्व में। अगला है, गणेश नारद मुकुंद व्यास एवं स्कंद गुफाएं कहाँ हैं? दोस्तों यह है बद्रीनाथ के समीप। अगला प्रश्न है, राज्य की किस प्रागैतिहासिक पुरास्थल से फाइव पॉइंट टू किलोग्राम का पाँच दशमलव दो किलोग्राम का सोने का मुखौटा मिला है? दोस्तों यह है मलारी गांव चमोली, जो अभी हमने देखा था। नंदा देवी रा, रिजर्व है उसी के आसपास क्या है मलारी गांव, जो कि चमोली में पड़ता है। हमारा अगला प्रश्न है, परमार शासक जो पवार शासक थे उनको शाह की उपाधि किसने दी थी? बहलोल लोदी ने। ये हम देख चुके हैं पहले भी। किस किले का को, किस किले को फोर्ट मेरा भी कहा जाता है? दोस्तों फोर्ट मोयरा है वैसे असल में। फोर्ट मोयरा कहाँ है? अल्मोड़ा में, जिसको लाल मंडी भी कहा जाता है, लाल मंडी किला, जिसकी, जिसका कंस्ट्रक्शन कराया था राजा कल्याण चंद्र ने। तो ये भी पूछता है कभी कभी, तो आप याद रखेंगे लाल मंडी या फोर्ट मोयरा, जिसको बनाया था राजा कल्याण चंद। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। हमारे सौ प्रश्न पूरे हो चुके हैं, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं तो आपको ये वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।